Hello friends, good morning. कैसे हो आप सभी? चौदह दिसंबर के महत्वपूर्ण current affairs में सभी का स्वागत है। आपके सामने लेकर के मैं आ गया हूँ चौदह दिसंबर के महत्वपूर्ण सुर्खियाँ। और देखो, क्लास को स्टार्ट करने से पहले, current affairs देखने से पहले ये चंद्रयान थ्री के बारे में देख लो, इंपॉर्टेंट है आपके सामने। एग्जाम में बार बार पूछा जाता है, काफ़ी दिन हो गए, भूल गए होंगे, रिवीजन कर लो अपना कि चंद्रयान थ्री जो है ये चौदह जुलाई 2023 को लॉन्च किया गया था। कब किया गया था? चौदह जुलाई 2023 को, और दोपहर को दो बजकर पैंतीस मिनट पर, चौदह जुलाई को 2023 को दो बजकर के पैंतीस मिनट पर। और ये लॉन्च किया गया था इसरो के सतीश धवन स्पेस सेंटर से, इसरो के सतीश धवन स्पेस सेंटर से। और इसमें जो रॉकेट लगा था वो लगा था L V M three M four. किस रॉकेट से लॉन्च किया गया था? L V M three M four, ये भी पूछा जाता है। और इसको जो खर्च, इसको जो लॉन्च करने में जो खर्चा आया था कुल 615 करोड़ का, यानी इस प्रोजेक्ट का कुल खर्चा था 615 करोड़। कितना? 615 करोड़। और इसका कुल वजन था उनतालीस सौ के जी। चंद्रयान थ्री का कुल वजन कितना था? उनतालीस सौ के जी। और इस मिशन की एसो, एसोसिएट प्रोजेक्ट डायरेक्टर कौन थी? ये कल्पना कलाहस्ती थी, Kalpana Kalahasti associate project director. और इसके लैंडर का क्या नाम था? लैंडर का नाम था विक्रम और रोवर, रोवर का नाम था प्रज्ञान। लैंडर का क्या नाम था? विक्रम, और रोवर का था प्रज्ञान। और ये लैंड कब किया था चंद्रमा की सतह पर? ये बताओ कब किया था? ये तेईस, तेईस तारीख को किया, तेईस अगस्त को। कब? तेईस अगस्त को। और जिस जगह पर लैंड किया था उस जगह को कहते हैं, जिस जगह पर इसने लैंडर ने वो लैंड किया था तो उस जगह को कहते हैं शिव शक्ति पॉइंट। उस जगह को क्या नाम दिया गया? शिव शक्ति पॉइंट। शिव शक्ति, इतना ही कर लो, शिव शक्ति, ठीक है। और तेईस अगस्त को अंतरिक्ष दिवस घोषित कर दिया गया तभी से। अब देखो आपके सामने पहली न्यूज है इसमें कि विष्णुदेव, विष्णुदेव साय को किस देश के नए मुख्यमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया है? विष्णुदेव साय को, विष्णुदेव साय को किस देश के नए मुख्यमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया है? Vishnudev Sai has been appointed as the new chief minister of which country? नए देश का, नए राज्य का, सॉरी, नए राज्य का मुख्यमंत्री। इसमें कंट्री की जगह स्टेट कर लेना, ठीक है। तो छत्तीसगढ़ के बने हैं ये नए मुख्यमंत्री। भाजपा के, भाजपा की सरकार बनी है छत्तीसगढ़ में। छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और काफ़ी न्यूज है, मध्य प्रदेश, राजस्थान, इन सभी में छत्तीसगढ़ की। और विष्णुदेव साय छत्तीसगढ़ के नए मुख्यमंत्री बने। कौन? विष्णुदेव साय। और इससे पहले कौन थे? भूपेंद्र पटेल थे इससे पहले।
आगे देखो, बैडमिंटन एशिया ने बैडमिंटन एशिया ने किस आ, किसको तकनीकी अधिकारी समिति का अध्यक्ष बनाया है? बैडमिंटन इंडिया का तकनीकी अधिकारी बनाया ये अध्यक्ष उमर रशीद। किसने अंडमान और निकोबार कमान के कमांडर इन चीफ के रूप में कार्यभार संभाला है? साजू बालकृष्णन ने। किसे भारतीय बास्केटबॉल महासंघ का प्रशासक बनाया गया है? पी कृष्णा भट्ट को बास्केटबॉल महासंघ का प्रशासक पी कृष्णा भट्ट। सेकंड न्यूज़, जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2023 में भारत कौन से स्थान पर है? What position has India held in climate change performance index 2023? तो इंडिया की ये रैंक है सातवीं। कौन सी? सातवीं। और इससे पहले दो हज़ार तेईस, बाईस तेईस में कौन सी थी? वो थी आठवीं। और एक अंक का सुधार हुआ है तो भारत की रैंक है इसमें सातवीं। और पहले दूसरे तीसरे स्थान पर कोई भी देश नहीं है। चौथे पर है डेनमार्क और पांचवें पर कौन है? पांचवें पर है आपका, पांचवें पर है एस्टोनिया और छठवें पर फिलीपींस और सातवें पर इंडिया। ठीक है, कोप अट्ठाईस, कोप अट्ठाईस हो रहा है ये दुबई में, उसी के दौरान ये रिपोर्ट आई है और जर्मन वॉच जो है उसके द्वारा ये जारी की जाती है। वैश्विक स्तर पर छियालीस शहरों में वार्षिक आवास मूल्य वृद्धि में मुंबई कौन से स्थान पर है? विश्व में वैश्विक स्तर पर छियालीस शहरों में वार्षिक आवास मूल्य वृद्धि में भारत, भारत का मुंबई जो है ये छठे स्थान पर है। अंतर्राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटिंग सम्मेलन के इकसठवें संस्करण में शीर्ष 500 सुपर कंप्यूटिंग सूची में भारत का एआई सुपर कंप्यूटर ऐरावत कौन से स्थान पर है? जो भारत का सुपर कंप्यूटर है, भारत का सबसे बड़ा सुपर कंप्यूटर है ऐरावत, ये पिचहत्तरवें स्थान पर है विश्व में। साइंटिफिक डेटा पत्रिका में प्रकाशित शोध में ग्लोबल वार्मिंग के शीर्ष 10 योगदानकर्ताओं में भारत कौन से स्थान पर है? तो भारत जो है साइंटिफिक डेटा पत्रिका में ये रिपोर्ट जारी की गई है और ग्लोबल वार्मिंग के शीर्ष जो 10 योगदानकर्ता हैं ग्लोबल वार्मिंग में भारत का वो पांचवा स्थान है, सबसे अधिक ग्लोबल वार्मिंग में योगदान देने वाले। World of statistics, world of statistics ने दुनिया के सबसे अपराधी देशों की रैंकिंग 2023 में भारत को कौन से स्थान पर रखा है? सतहत्तरवें पर। तीसरी न्यूज है, कारगिल युद्ध के दौरान ऐतिहासिक सैन्य विजय को श्रद्धांजलि देने के लिए भारतीय सेना ने कहां से ऑनर रन का आयोजन किया है? ऑनर रन का ऐतिहासिक सैन्य विजय को श्रद्धांजलि देने के लिए जो कारगिल युद्ध हुआ था, तो याद रखना ये इसकी शुरुआत की है भारतीय सेना ने नई दिल्ली में 10 दिसंबर से दो, 2023 में शुरू की है ये 10 दिसंबर से नई दिल्ली में।
भारत और किस देश की नौसेना ने 3 से 10 मई 2023 तक समन्वित पेट्रोल कॉरपोरेट, यानी ऐसे कह सकते हो कॉरपोरेट जो युद्ध अभ्यास है वो भारत और थाईलैंड के मध्य किया जाता है। कॉरपोरेट थाईलैंड के मध्य, भारत और थाईलैंड के मध्य 35वां संस्करण किया गया है इसका। और ये भारत के किस, भारत ने किस देश को एक गश्ती पोत है और लैंडिंग क्राफ्ट भी है ये सौंपा है? तो मालदीव को सौंपा है ये। बीआरओ ने कहाँ पर चौंसठवें बीआरओ दिवस समारोह का एकता और श्रद्धांजलि अभियान चलाया है? तो ये नई दिल्ली में। बीआरओ की स्थापना 1960 में हुई थी। भारतीय नौसेना ने किस तट पर द्विवार्षिक प्रस्थान अभ्यास का आयोजन किया है? द्विवार्षिक है ये प्रस्थान अभ्यास, यानी दो वर्ष में एक बार होता है, तो इसका आयोजन किया है मुंबई तट पर भारतीय नौसेना ने। रक्षा राज्य और नागरिक एजेंसियों के साथ काम करते हुए तैयारियों को समन्वय बढ़ाते हुए, ठीक है। एनआईए ने आतंकवादी गैंगस्टर ड्रग्स तस्करों के गठजोड़ के खिलाफ किस ऑपरेशन को चलाया? ऑपरेशन ध्वस्त को चलाया है। किस राज्य में सागर परिक्रमा का पांचवां संस्करण शुरू किया गया है? तो महाराष्ट्र में सागर परिक्रमा का पांचवां चरण शुरू किया गया है महाराष्ट्र में। भारत और किस देश के बीच अल मोहद अल हिंदी 2023 नौसेना अभ्यास आयोजित किया गया है? सऊदी अरब में। भारत और सऊदी अरब के बीच अल मोहद अल हिंदी 2023 नौसेना अभ्यास किया जाता है। आगे देखो, किसी नवंबर माह के लिए ICC player of the month चुना गया है? ICC player of the month तो ये ट्रेविस हेड को चुना गया है। ट्रेविस हेड को आईसीसी ने नवंबर के लिए प्लेयर ऑफ द मंथ चुना है, ठीक है, पुरुषों में। और ये ऑस्ट्रेलिया के विकेट कीपर बल्लेबाज भी हैं, जो विश्व कप का जो फाइनल हुआ था उसमें शतक बनाया था और मैन ऑफ द मैच भी रहे थे ये। किसे मई माह के लिए ICC player of the month चुना है? तो ये हैरी हैरी टेक्टर को, और अप्रैल के लिए ये फ़खर जमान को, और मार्च के लिए साकिब उल हसन को, साकिब उल हसन, और फरवरी जनवरी के लिए शुभमन गिल को। देखो दोबारा देखो, जनवरी के लिए शुभमन गिल, मार्च के लिए साकिब उल हसन, अप्रैल के लिए फ़खर जमान, और मई के लिए हैरी टेक्टर, और नवंबर के लिए ट्रेविस हेड को। छठी न्यूज है, किस भारतीय अभिनेता को इटली के द ऑर्डर ऑफ मेरिट से सम्मानित किया गया? द ऑर्डर ऑफ मेरिट से तो कबीर बेदी को, कबीर बेदी को चुना गया है इटली में।
इटली के द ऑर्डर ऑफ मेरिट से सुना, चुना गया है कबीर बेदी को। Pandit Hariprasad Chaurasia life time achievement award से सम्मानित किया गया है प्रभा अत्रे पंडित को। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के लिए ऑस्कर नामांकन पाने वाली पहली महिला महिला एशियाई एशियाई कौन है? मिशेल योह। किस राज्य की झांसी ने गणतंत्र दिवस 2023 का पहला पुरस्कार जीता? उत्तराखंड की झांसी ने जीता है 2023 में। पूर्व पीएम मनमोहन सिंह को किस देश द्वारा लाइफ टाइम अचीवमेंट से सम्मानित किया गया है? तो ब्रिटेन के द्वारा। विकसित, सातवीं न्यूज है, विकसित भारत दो हज़ार सैंतालीस वॉयस ऑफ यूथ पहल की शुरुआत किसने की है? तो ये शुरुआत की है पीएम नरेंद्र मोदी ने। पीएम नरेंद्र मोदी ने विकसित भारत दो हज़ार सैंतालीस युवाओं की आवाज़ का शुभारंभ किया है। केंद्रीय पर्यटन मंत्री जी किशन रेड्डी ने किस शहर में विजिट इंडिया ईयर 2023 की शुरुआत की है? तो नई दिल्ली में। काफ़ी आयोजन हो रहे हैं नई दिल्ली में। कौन सा metro rail corporation carbon light metro travel पहल का प्रारंभ करने वाला मेट्रो बना है? तो दिल्ली मेट्रो बना है कार्बन लाइट मेट्रो ट्रेवल का प्रारंभ करने वाला। और भारत की सबसे पहली मेट्रो जो चली थी वो कोलकाता में चली थी। कहाँ पर? कोलकाता में। स्वच्छता पखवाड़ा के हिस्से के रूप में किस शहर ने स्वच्छता ट्रेन पहल शुरू की है? ये अहमदाबाद ने। भारत और किस देश के बीच ये इंडस एक्स रक्षा अभ्यास किया जाता है? इंडस एक्स, तो याद रखना ये भारत और अमेरिका के बीच इंडस एक्स रक्षा त्वरित पारिस्थितिकी तंत्र लॉन्च किया गया है। किस राज्य के मुख्यमंत्री को change makers of the year 2023 की सूची में नामित किया गया है? Change makers of the year 2023 मुख्यमंत्री, तो याद रखना ये हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू को आउटलुक बिजनेस पत्रिका की प्रभावशाली change maker of the year सूची में स्थान मिला है। किसे सौर ऊर्जा में सर्वश्रेष्ठ योगदान के लिए सीवीआईपी अवार्ड से सम्मानित किया गया है? बी एच ई एल को। 2022 के BBC Indian sports women of the year से सम्मानित किया गया है चानू सैखोम मीराबाई को। किसे उपन्यास पागल खाना के लिए व्यास सम्मान 2022 मिला? ज्ञान चतुर्वेदी को। सार्वभौमिक स्वास्थ्य कवरेज दिवस कब मनाया जाता है? सार्वभौमिक कवरेज, सार्वभौमिक स्वास्थ्य कवरेज दिवस तो याद रखना ये मनाया जाता है 12 दिसंबर को। कब? 12 दिसंबर को मनाया जाता है।
महत्वपूर्ण दिवस हैं ये देखो, मार्च के 20 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय प्रसन्नता दिवस, 20 मार्च को ही मनाया जाता है विश्व गौरैया दिवस और 20 मार्च को ही विश्व मौखिक स्वास्थ्य दिवस। तीनों दिवस हैं 20 मार्च को। 21 मार्च को राष्ट्रीय सिविल सेवा दिवस, 21 मार्च को ही विश्व डाउन सिंड्रोम दिवस, 21 मार्च को ही मनाया जाता है विश्व कविता दिवस। तीन दिवस ये मार्च के हैं, स्क्रीनशॉट ले लो। 21 मार्च के राष्ट्रीय सिविल सेवा दिवस, विश्व डाउन सिंड्रोम दिवस और विश्व कविता दिवस 21 मार्च को। 22 मार्च को विश्व जल दिवस और 23 मार्च को विश्व मौसम विज्ञान दिवस। अब देखो लास्ट क्वेश्चन है, भारत और किस देश की सेनाओं के बीच विनवैक्स दो हज़ार विनवैक्स तेईस अभ्यास आयोजित किया गया है? विनवैक्स भारत और किस देश की सेना के बीच? भारत और वियतनाम। इसके नाम में ही जाहिर हो रहा है आपको। विनवैक्स जो अभ्यास है वियतनाम और इंडिया के बीच किया जाता है, याद रखना, नौ सेनाओं के बीच। भारत और किस देश के बीच किया जाता है संयुक्त सैन्य अभ्यास सूर्य किरण? ये पिथौरागढ़ में हुआ है, भारत और नेपाल के बीच किया जाता है। और नौवां राष्ट्रीय प्रदूषण प्रतिक्रिया अभ्यास कहाँ आयोजित किया गया है? तो ये कच्छ की खाड़ी गुजरात में किया गया है। आस्ट्रा हिंद, ये भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच किया जाता है, आस्ट्रा हिंद। वज्र प्रहार का चौदहवां संस्करण किया गया है और ये भारत और अमेरिका के बीच किया जाता है वज्र प्रहार। अब देखो ये पांच क्वेश्चन है आपके सामने। विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? तो एशिया। विश्व का सबसे छोटा ऑस्ट्रेलिया। भारत में प्रथम विद्युत रेल कब चली? 1925 में। और वैसे कोयला की रेल कब चली थी? अठारह सौ तिरपन में। भारत का प्रथम गवर्नर जनरल विलियम बेंटिक, और भारत का ये गवर्नर जनरल था पहला विलियम बेंटिक। और स्व, स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद। शून्य की खोज का श्रेय आर्यभट्ट को दिया जाता है। ठीक है, तो इस तरह से ये चौदह चौदह नवंबर के current affairs कंप्लीट हुआ। कैसे लगी क्लास आपको? चैनल को सब्सक्राइब कर लो अगर नहीं किया है तो, और अपने दोस्तों के बीच शेयर भी कर दो जिससे आपको नोटिफिकेशन मिले और उन्हें भी कुछ सीखने को मिले। तो पढ़ते रहो, कल मिलते हैं फिर पंद्रह दिसंबर के current affairs के साथ। तब तक बाय।